क्षमा शोभती उस भुजंग को जिसके पास गरल हो, उसको क्या जो दंतहीन विषहीन विनीत सरल हो। कहने का तात्पर्य यह है, किसान ताकतवर है या सरकार। मैं R.D. Bharti और आप देख रहे हैं Bihari Sultan. आज भारत के सुप्रीम कोर्ट में वहाँ के मुख्य न्यायाधीश की बेंच में किसानों के बारे में बहुत सारी याचिकाएं लगी हुई है। पहली याचिका यह है कि तीनों कृषि बिल रद्द होनी चाहिए। दूसरी याचिका यह है कि किसानों को बॉर्डर से हटाया जाए, रास्ते साफ कराए जाए। तीसरी याचिका यह है कि हरियाणा और यूपी में किसानों के ऊपर बल प्रयोग किए गए हैं सरकार के द्वारा, और इस तरह से बहुत सारी याचिकाएं लगी हुई है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और उनकी जो बेंच है, जो साथी बेंच है, सब के सब सुनवाई में लगे हुए हैं। क्या फैसला होगा यह समझ में नहीं आया है, क्योंकि अभी तक उसका कोई भी स्टेटमेंट सुप्रीम कोर्ट कैंपस से बाहर नहीं आई है। सैंतालीस दिन हो गए किसान बॉर्डर पर जमे हुए हैं। भारतीय किसान यूनियन के जो एडवोकेट है, अधिवक्ता है, एपी सिंह जी ने कहा कि तीनों कृषि बिल रद्द होनी चाहिए, हम तो अड़े हुए हैं। और रही बात यह कि हम तो सरकार के सामने अड़े हुए हैं, सुप्रीम कोर्ट में हम क्या बोले? सुप्रीम कोर्ट ने तो कोई कानून बनाई नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के सामने किसान क्यों आए, ये बहुत सारा, सारे सवाल हैं। भारतीय किसान यूनियन के जो अध्यक्ष हैं राकेश टिकैत जी, वो कहते हैं कि भैया हम तो सरकार के सामने खड़े हैं, हमें सर्वोच्च न्यायालय में क्यों ले जा रहे हो? रही बात सर्वोच्च न्यायालय से मैं क्या मांगूं, मेरी मांग पूरी कर दो, हम वापस चली जाएंगे। रही बात ये, सत्तर के करीब किसान शहीद हो चुके हैं बॉर्डर पर। इतना ठंड और बारिश में किसानों ने जो है आंदोलन को चलाया है, सारी मार झेली है, परंतु अभी तक सरकार ने कोई सुनवाई नहीं किया। और तो और सर्वोच्च न्यायालय में भी जो है सरकार निरुत्तर हो गई है, कोई जवाब उनके पास नहीं है। यह आंदोलन कब तक चलेगा, इसका हल क्या होगा? आज ग्यारह जनवरी है और छब्बीस जनवरी का जो है मात्र पंद्रह दिन है। इन पंद्रह दिनों के अंदर अगर यह हल नहीं निकाले जा सकते तो अंतर्राष्ट्रीय समुदाय में क्या संदेश जाएगा कि ये इंडिया गेट पर क्या दिखा रहे हैं। अगर दिखाना है तो बॉर्डर दिखा दें। कहने का तात्पर्य यह है, देश भर के किसान बॉर्डर पर जमे हुए हैं। अब प्रश्न यह उठता है कि अटल बिहारी वाजपेयी जो पूर्व प्रधानमंत्री थे, स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी, वो कहते थे हमेशा कि जब तक दुखी किसान रहेगा देश में तूफान रहेगा। क्या ये सत्य नजर आ रहा है? प्रश्न है यहाँ पर। और रही बात ये, किसान के लिए सरकार कुछ भी सुनवाई नहीं की है। सरकार ये चाहती है कि किसान या तो वहाँ से उठकर चले जाएं, तंग होके चले जाएं, अथवा थोड़ा बहुत संशोधन करके और ये वापस हो जाएं। कृषि बिल रद्द करने के लिए तैयार सरकार नहीं है। उधर उत्तर प्रदेश से एक खबर निकल कर आ रही है, जो बहुजन समाज पार्टी के कार्यकर्ता हैं, जो कोऑर्डिनेटर हैं, उन्होंने ये बताया कि बहन मायावती जी का 15 जनवरी का पैंसठवां जन्मदिन है और बसपा कार्यकर्ताओं से पूरे उत्तर प्रदेश में यह अपील की जाती है कि वो अपने अपने घरों पर बसपा का झंडा लगा लें, ताकि पूरा प्रदेश जो है यह देखना चाहती है कि बसपा की जनाधार कितनी है। हम संख्या बल में इतने बड़े हैं कि अपने घर के ऊपर भी झंडा लगा लें तो हम दिखने लग जाएंगे। बसपा कार्यकर्ताओं से पैंसठवें जन्मदिन पर, बहन मायावती जी के पैंसठवें जन्मदिन पर यह अपील की गई है, बसपा के कोऑर्डिनेटर से कार्यकर्ताओं ने किया है। और इस तरह से ये खबर निकलकर उत्तर प्रदेश से आ रही है। उत्तर प्रदेश में 2022 में चुनाव होना है, असेंबली चुनाव होना है 403 सीट पर, और इस बार बसपा पूरी तैयारी में लग चुकी है, गांव-गांव, शहर-शहर। मैं आपको बता दूं, जो जो लेटेस्ट खबर है कि बसपा ओम प्रकाश राजभर और ओवैसी जी से गठबंधन क्यों नहीं करना चाहती, क्योंकि उत्तर प्रदेश का जो राजभर समाज है, जो ओबीसी वर्ग है, उसका बहुत बड़ा हिस्सा बसपा से जुड़ रही है, ऑटोमेटिकली जुड़ रही है, तो गठबंधन करने की क्या ज़रूरत है। और रही बात ये कि जो बसपा कार्यकर्ताओं का कहना है कि ओवैसी जी के साथ आने से कहीं न कहीं पार्टी में एंटी हिंदू संदेश चला जाएगा, जबकि हम सबको लेकर चलते हैं, सर्व समाज को लेकर चलते हैं। हमारी पार्टी एक राष्ट्रीय स्तर की पार्टी है, हमारी जो नेता है वो राष्ट्रीय स्तर के नेता है, इसलिए जो भी धार्मिक मुद्दे वाले लोग होंगे उनके साथ हम नहीं जाएंगे। मैं आपको बिहार लेकर चलता हूँ। बिहार में एक बहुत बड़ा मुद्दा उभर कर आया है, खरमास के बाद सरकार किसकी। सबसे पहले आप यह समझ लीजिए खरमास होता क्या है। खरमास महीने में कुछ पीरियड होता है, जैसे कि श्राद्ध होता है, उसी तरह से खरमास होता है। जब श्राद्ध का पीरियड चल रहा होता है 7-8 दिन का, तो कोई भी हिंदू समाज में शुभ कार्य नहीं करते हैं। उसी तरह खरमास में भी कोई शुभ कार्य नहीं किया जाता है। भाजपा के एक नेता भूपेंद्र यादव जी ने ये कहा है कि आरजेडी की जो है अंदर, जो आरजेडी पार्टी में एक परेशानी है, एक चिंता का विषय है, वहाँ लोग परिवारवाद से मुक्ति चाहते हैं। और आरजेडी ने पलटवार करते हुए ये कह दिया कि खरमास के बाद हम तुम्हारी सरकार पलट देंगे। खरमास के अंदर क्यों नहीं? इसका मतलब यह हुआ कि भाजपा हो, आरजेडी हो अथवा कोई भी राजनीतिक दल, ये जो ब्राह्मणवाद, ये परंपरा, ये खरमास, ये मुहूर्त, इन सब चक्करों में तो जरूर रहते हैं। उसके बाद ही तो खरमास के बाद अगर ये लड़ाई होगी इसका मतलब है खरमास का डर है। बिहार की सत्ता किसकी होगी आने वाला वक्त बताएगा। पूरे देश में किसानों का आंदोलन कब टूटेगा, सर्वोच्च न्यायालय क्या फैसला देगी, ये सब के सब हम अगले वीडियो में बताने वाले हैं आपको। तब तक के लिए धन्यवाद।